किसे हैं आप सब जर्णलिंग कित में आई थी ना हमने तो चलिए आज हम उसी से जर्णलिंग करने वाले तो यह मैं स्टिकर्च रिबंज और भी भूछ कुछ चलो बनाना शुरू करते हैं जो हमारी बुक थी उसके अंदर हम सबसे पहले तो देदा लेते हैं और उसके बाद मेरे पास अपनी रिपैजन पेपर जो मैंने मेरी कित में एड़ कर रहे थे तो मैंने सब कुप दाइब हमारे काम आने वाले हैं और आप उसके चाहिए फैविकॉल भी कर सकते हैं लेकिन ज्यादा काम नहीं आते हैं तो इससे बस पेज की ऊपर एक अच्छी से वह हो गया इसे स्टिक करना है हमें एक पीस आफ पेपर और अब यह हमें आपे स्टिक करेंगे विदिये जो हमारे गिफ्त के ऊपर इसे लगके आता है ना सुंदर से बोस ताइब जो होते हैं तो बस इसे ही हम ग्लूडॉडॉप की हेल्प से करने वाले लोग यह फैविकॉल फैवि सब्सक्राइब और देखोगे तो आपको में जाएँ तो देखिए इस थरीकियों से कुछ मैंने स्टिक किया है यू केंड़ू ए इट कि इस तिकर को स्थिक करते हैं तो यह आपको लग रहा होगा ना श्थे फोकस्ट नेवर गिव अप है ना लेकिन यह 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 स्थे फोकस्ट नेवर गिवाओ क्योंकि एंड काफी स्मॉल है तो यहां पर बहुत स्थिक कर लिए और हमाई जुनलिंग कंप्लीट होती है आपको माई जुनलिंग के तुमें कुछ तो मिसिंग मिसिंग लगता है ना तो चलिए हम कुछ टेप्स बनाते हैं लगता है कि वह साथ है ने लिए तो नहीं हुरी बिना दाहोग से वाली देने हैं बस हम फभी काल से स्टिक करना हैा तो मेरे काम और मेरे उंगली पर काफी लग गए हैं तो मैं इसकी घल्प से ही कत रही हूँ देखिए यह मैंने इस तरीके से कुछ कर लिया है करने के बाद हम लेने वाले आप glue drops आप यह को ले सकते हैं बात उसे स्थिक नहीं होता ची तरीके से तब से टेप और glue drops से बात होती है बस glue drops बनाई जाती है तब से टेप उससे नहीं बनाई जाती फॉर्म से इंच है चीज से देखिए कि मैंने निकाला और पास इससे अब हम कोई प्या प्रोतेट वाली मिलाब कोई जो थोड़ी स्वेर थाइप उसक्यों पर सब्सक्राइब करते जाहिए तो बस आप मेरा यह रोल हो गया है और यहाँ पर उपर से मैं से फेविकॉल फेविकॉल किसी चीज से स्थिकरने वाली हूँ मेहंदी वारे फेविकॉल से कर रही हूँ मैं तो अगर आपको यहीं पिचे की घर पर फेविकॉल कैसे बनाया तो मेरा कमेंट दाउन करना इससे बंद कर देते हैं तो हमारा बनके रेदी हो गया है इसे एद कर लिते है हमारी कित में मैंने एद कर लिया है तो मिलते अपनी नेक्स वीडियो में लाइक करना सब्सक्राइब करना शिया करना बाई बाई